मगध के साथ दिखता अपने राज्य, अपनी प्रजा, अपने धर्म के साथ उन्होंने घोर अपराध किया है।
Hello friends, welcome back to my channel, जहां मैं आपको कई सारे ब्यूटी टिप्स देती रहती हूं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको केसर वाइटनिंग जेल कैसे बनाना है घर पे ये बताऊंगी।
पाप किया था उन्होंने। मैं तो महाराज के मेरे मन में आज भी उतनी ही प्रेम है जितना पहले था। घृणा करती हूँ तो केवल उनके पापों से।
आपको बता दूं कि ये जेल जो है आपकी इस चेहरे की जो स्किन होती है उसके शेड को दो शेड लाइटर बनाएगा और साथ ही आपके चेहरे की स्किन को काफ़ी सॉफ्ट और ग्लोइंग भी ये अंदर से निखार के बनाएगा।
और आज भी मैं आपका उतना ही सम्मान करती हूँ गुरुदेव। मगध के प्रति आपकी निष्ठा का मैं मोल जानती हूँ। मुझे विश्वास है कि आप आज भी मगध की भलाई चाहते हैं, इसीलिए मैं आपसे एक सूचना मांगने आई हूँ।
तो चलिए मैं बताती हूँ इस video में आपको क्या-क्या चाहिए और इसे कैसे बनाना है।
आशा करती हूँ कि आप मुझे निराश नहीं करेंगे। क्षमा कीजिएगा महारानी।
तो इस केसर वाइटनिंग जेल को बनाने के लिए हमको चाहिए गुलाब जल। आपको एक खाली कटोरी में दो चम्मच गुलाब जल लेने हैं और मैं आपको बता दूं गुलाब जल ऐसा ब्यूटी प्रोडक्ट है जो आज ही नहीं बल्कि सदियों से प्राचीन समय से ही ब्यूटी प्रोडक्ट के तौर पे इस्तेमाल होता रहता है, डीआईवाई और कई कुछ चीज़ों के लिए। गुलाब जल के बाद जो आपको दूसरी चीज़ चाहिए वो आपको चाहिए केसर। तो मैंने ये केसर कश्मीर से मंगवाया था। आप चाहें तो कोई सा भी केसर ले सकते हैं जो आपको दुकान पे इजीली मिल जाए, आप वाला केसर ले सकते हैं। और आपको बता दूं केसर जो होता है स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसमें बहुत भारी मात्रा में विटामिन्स और एंटी एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो स्किन के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। तो आपको क्या करना है, मुट्ठी भर केसर लेना है। अगर आपको ऐसे आइडिया नहीं आए तो आपको केसर के आठ दस रेशे लेने हैं और इसे गुलाब जल में डालकर दस मिनट के लिए छोड़ देना है। तो आप जब भी केसर को गुलाब जल में डालें तो दस मिनट तक वेट कीजिए। इससे क्या होगा कि केसर का जितने भी अच्छे गुण हैं वो सारे रोज़ वाटर में आ जाएंगे। तो आपको वेट करना है केसर को इसमें डाल करके कम से कम दस मिनट के लिए। तो मुझे यहाँ पे केसर गुलाब जल में भिगोए हुए दस मिनट हो गए हैं। तो देखिए आप दस मिनट पहले मैंने गुलाब जल में केसर डाला था। एक बार मैं और इसे चम्मच की मदद से थोड़ा हिला देती हूँ ताकि और अच्छे से केसर के जो रंग है वो गुलाब जल में आ जाए। तो इसके बाद आपको तीसरी और आखिरी चीज़ जो चाहिए वो चाहिए आपको एलोवेरा जेल। तो मैं यहाँ पे दो चम्मच एलोवेरा जेल ले रही हूँ। मैं आपको बता दूँ एलोवेरा जेल जो होता है वो आपकी स्किन को सनबर्न जो होता है उसे रिड्यूस करता है और साथ ही जो आपकी स्किन पे सनबर्न की वजह से रेडनेस आ जाती है उसे भी कम करता है, फाइट करता है एजिंग के निशानों से और स्किन इन्फेक्शन और एक्ने के निशान जो होते हैं इन्हें भी रिड्यूस करता है। तो दो चम्मच एलोवेरा जेल लेने के बाद आपको इसे पूरे मिक्सचर को अच्छे से मिक्स करना है ताकि कोई लम्स ना रह जाए। एलोवेरा जेल, गुलाब जल और केसर अच्छे से मिक्स हो जाए। तो आपको अच्छे से प्रॉपर इसको टाइम दे करके अच्छे से मिक्स करना है। बिल्कुल भी एलोवेरा जेल का कोई भी लम्स कटोरी में ना रह, ना रह जाए। तो आप अच्छे से मिक्स कीजिए इसे।
तो जब ये मिक्सचर अच्छे से मिक्स हो जाए, उसमें कोई लम्प्स ना रह जाए, तो समझिए आपकी केसर वाइटनिंग जेल आपका बनके तैयार है। और आप इसे किसी भी ग्लास के कंटेनर में स्टोर करके रख सकती हैं अपने फ्रिज में, और कम से कम आप इसको 10 दिनों के लिए स्टोर करके अपने फ्रिज में रख सकती हैं। तो आप इसे जब भी बनाएं तो उस हिसाब से बनाएं कि बहुत ज़्यादा आपका वेस्ट ना हो जाए। तो देखिए मैंने इतना सा बनाया है और ये मेरा हफ्ते भर काफ़ी चलता है, तो मैं हफ़्ता दस दिन के लिए बनाती हूँ, उससे ज़्यादा नहीं बनाती। तो हफ्ते भर ये जेल मेरा चलेगा। और बहुत पोत के आपको ये अपने फेस पे नहीं लगाना है, बहुत थोड़ा थोड़ा आपको अपने पूरे फेस पे लगाना है। तो आप इसका कलर देखिए, कलर इसका कितना अच्छा बन के आया है। तो आप जब भी इसे यूज़ करें रात में सोते समय आप इसका इस्तेमाल अपने चेहरे पे करें और उससे पहले आप अपना चेहरा अच्छे से धो लें। तो रात में सोते समय आप अपना पूरा फेस क्लीन करने के बाद, मेकअप रिमूव करने के बाद डॉट डॉट करके इसे पूरे फेस पे लगाएं। उसके बाद सर्कुलर मोशन में इसे मसाज करें एक से दो मिनट तक। और अगर आप इस जेल को डेली बेसिस पर हफ्ते भर भी लगाएंगे तो आपको अपने स्किन कलर में इफ़ेक्ट देखने को मिलेगा। आपका स्किन कलर जो होता है वो दो shade ligter आपको देखने को मिलेगा और साथ ही आपकी स्किन आपको काफ़ी सॉफ्ट सॉफ्ट फील होगी। और ये एलोवेरा जेल इसमें मिला है तो इसकी वजह से आपको एक बेनिफिट और रहेगा कि आपके एजिंग के जो निशान होते हैं वो भी रिड्यूस आपको लगेंगे। तो आप इसे बना के स्टोर करिए और इसे अपने फेस पे लगाइए। तो ये था आज के इस video में, जल्द ही मिलूंगी नए video में। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिए। अगर आपने लाल बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you.